नमस्कार विद्धियर थी मित्रो जीपिएसी ओनलाइन आप लेट्फम पर आप सबनू हर्दिक स्वागाच छे मित्रो अपड़े हवे थी मेंस जे एक्जामनिशन छे एना विशेव अपड़े बहुँ डीटेल मा तैयारी शरू करवाना छिए तो ध्यान रग्जो कि जारे तम्हें कोई पण एक्जामनिशन आपो छो तो एनी अंतरगत तमारे पेला तो एक एप्प्रोच क्रियेट करवान होई कि मारे जे एक्जामनिशन आपवानी छे मानिलो कि प्र्लिम्स आपो छो के मेन्स आपो छो तो प्र्लिम्स नी इंतरगे तमारे factual details लिए रहों और को च footprints ढ़िण डिएर यॅधर यॅधर रहती रह तो जैरो मेस नी तयरी करता होई राउंड करवाना चे तो तुझा नी पधाती अलग छे अने जहां तमारे लखान करवानू छे तो मात्रा खाली ज़्यान थी पन नहीं चाले तमारे ज़्यान ने साथे राइटिंग प्रेक्टिस ए पन तमारे बहुत जरूरी थवानी छे तो आजनों जी लेक्चर छे मा आपड़े syllabus जोगाना छे, syllabus खासकरीने आज आपड़े जोगाना छे जी एस पेपर टू, तो बद्धी बाबत जोगाना छे, त्यार पछी एक खास बाबत छे, important terms, अटले, तो ध्यान राग जो के जियारे पन तम्हें, मेंस मां, answer राइटिंग करता होए, तो त्यारे एक statement स्टेटम आवे, जिमके आ उपरनू statement छे, इन्हें, डिफाइन करो, इना विशे, discussion करो, critical analyze करो, तो अब बद्धा अलग-लग terms छे, एनी चर्चा करवानी छे, त्यार पछी आपने answer राइटिंग, कि answer राइटिंग करती वक्ते, कया-कया मुद्दाव ध्यान मा लिवा, सेंपल question जो शुए, एना answer आपने, जोशू के, कोई question आपेलो छे, तो एनो एक others answer केवो हो, जोई है, आपने answer केवो हो, एनी बात करी छे, एवुँ जरूरी ना थिक, तामे एज प्रकार नो answer लखो, पन एमा जे बद्धा मुद्दाव आपेला छे, एने तमे थोडुक अन करवानूल छे, तो आटली बाबतो आपड़े सर्वात आथी करवाना छे, चालो तो एक पेश एक बाबतो जोई है, सव प्रथम मित्रों ध्यान रख जो के हा, हवे, जे पन मेंस एक्जामनिशन लेवाई छे, एमा पहला नी जेतली मेंस एक्जामनिशन हती, एना थोडिक पहला नी जे मेंस बधी एक्जामनिशन आओती, एमा ना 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 क्वेस्चन पुझा आओता, जमके तम्मेि दी यजओ लेईलो, स्टी एलो, एवन क्लास वन Race 2 नी मेंस एक्जामनिशन लेईलो, तो एमा चार मार्क ना एस प्र्शनो पूछ पूछवामा आओता, जे अन्ने कोई पन प्रश्ण पूछे तो एनो आंसर तमारे 200 सब्द मा आपवानों छे आखास तमारे ध्यानमा राखवानों छे 200 सब्द मा आंसर आपवानों छे ने 10 मार्ट तमने मडशे जेम के तमें D.Y.S.O. नी वाद करीलो अथवा तमें S.T.I. नी वाद करीलो तो त्या पण H.D. तिया 10 सब्द मा तमारे आंसर लखवाना छे अन्ने एक एक प्रेपर ना 100 मार्ट छे GPSC नी वाद करीलो तो त्या शूथावानों छे GPSC छे तिया 15 सब्द मा आंसर लखवाना छे कूल गूण केटला थे जोशे 150 तो अहिया GPSC नी क्लास 1,2 नी पेटन मा तमने आरी ते जोवा मड़ से बाकी D.Y.S.O. ने S.T.I. ने प्रकार नी जे सुपर क्लास 3 एक्जाम निशन छे एमा तमने आ पेटन जोवा मड़े छे अत्यार मारो केवानों मिनिंग एच छे के आपने हवे जे प्रेक्टिस करवा नी छे बस्षो सब्द माते नीच प्रेक्टिस करवा नी छे अब यह ना प्रश्णों के कोई और आउस ने के एनी कोई factual details थी तमार केवाए डर्वानी जरूर नथी तमने मोट्टा भागना जे प्रश्णों पूछायी छे ये थोड़ाक एनालीटिकल प्रकार ना पूछायी छे बिजु, कि एमा पन तमारे factual details याद राखवानी छे, पन एवु नथी कि जो तमने ए साव नानी minor factual details याद नहीं होए, तो तमने आंसर नहीं लखी शको, एवु नथी, जनरल प्रकार ना पन प्रश्णों पूछाई छे, तो आटली बाबत तमारे ध्यनमा राखवानी छे, त सामान्य अभ्यास बेशे, एमा त्रण पोर्शन आवेशे, एक तो आवेशे, बंधारण, एक आवेशे, पबलिक एडमिनिस्ट्रेशन, एटले के जाहेर वहीवट, और एक आवेशे, एथिक्स, एटले के निती सास्त्र, तो पेला तो सिलबस नी बात करी लेए, एतला पन बहुँ डीटेल मां छे, आपड़े जे आना पच्छी ना चे लेक्चर्स छे, एमा एक एक टोपिक विश्च आपड़े बहुँ डीटेल मां जोवान आच्छी, अत्यारे आपड़े बहुँ अधर समय नहीं बगड़े, खली सिलबस तमारी सामे राखेलो छे, के साथे एना जे बदा एक्ट छे, एनी पहला ना जे बदा एतिहासिक प्रुष्ट भूमी मां जे बदा एक्ट छे, सत्तर सो तो अत्यार थी लेइने ओगणी सो सुर्ताली स्तो दीना, तो एनी एक एक बाबद तो तमारे बहुँ डीटेल मां ध्यानमा राखवी पड़े, प एमा तमारे बंधान सबा, केटला दिवस चाली, एनी एंतर गद कई-कई सम्मीतियों हती, तो एवी फेक्ट्यूल डीटेस तमारे याद राखवानी जरूर, नथी पन तमारे भारत निया बंधारानी प्रकुरुती केवी छे, एनी लाक्षणिक ताओ केवी छे, एना जी तरफ भारत ना बंधारानी अंदर घणी बधी जोगवायो एवी छे, के ए आपणा बंधाराने क्याक ने क्याक एकात मकता ना वलन तरफ, अचले के यूनिटरी फिचर्स तरफ छे, ए खेची जाई छे, तो फेडरल सिस्टम छे, ए पन जोवा मडे छे, ने यूनिटर पीक छे, भारतिया संघ तथा राज्य सरकारों ना कारियो तथा फरोजो, अटले के केंद्र छे, और राज्य छे, एमना जेपन कारियो फरोजो छे, बद्धी वस्तु तमारा हिया करवानी छे, और आनी अंतर्गत, जेपन बदी अलग-अलग बोडी आवे छे, जेमके वि बद्धाना तमारे कारियो तथा बद्धानी जे फरोजो छे, ए जोवानी रहे, अटले के तमारे आमारे राष्टपती छे, एना कारियो जोहिलावाना रहे, सरकार छे, तो सरकार नी अंतर्गत मानीलो प्रधान मंत्री छे, आतरफ राज्य मां मुख्य मंत्री छे, तो एम मा आपने बेजिक बाबतों जोई गया होई छे पड़ अहीं तमार लखवानू छे अहीं मात्रा टिक करवानू थेटले याद पण राखू पड़शे त्यार पछी हाल मा आ मुद्धो छे बहुत चर्चामा भोई छे के जहर अपने केंद्र ने राज्यों ना सम्मध्धों नी वाद करता होई तो एमा क्याकनिक्याक राज्येपालनी भूमीका छे तमने आम केवाने के आके उड़ी ने वडगी जे क्याक निक्या का राज्ये पाल छे एनना लिध्या बदा विवादो सर्जाई छे अथ्वा राज्ये पाल छे घणी वखत आपने पोजीटिव द्रश्टी ये जोई है तो एशु करे छे केंद्र ने राज्ये ने एक जोडती कडी सो रूपे पन छे अटले तमारे ना पोजीटिव आस्पेक्ट पन जोवा पड़े आने नेगेटिव आस्पेक्ट पन जोवा पड़े एटला माटे तो अलख्थी टोपीक ज जीपीएसी मा आपवामा आवेलो छे राज्योमा राज्य पाल नी भुमीका मुद्धावो पन जोवा ना चाहन選 अना पड़कारो už पन आपड़े जोवा न चाहन ludzi आना उप्रना प्रस्णो आवेची ने आवेची थाज ने आवेची ये तमां कोई प Krajs EGNnej लेएलो राजजेपाल उप्रना प्रस्णो आवता जोही थे 11 पची दियां नाखवा 17 विभाजन केंद्रने राज्य सरकारोव थे 17 विभाजन छे ए तमारे जोवानू रहे सत्तानू विभाजन कया कया सेंस मा तो पेलां पेलू के आपणी जे सात्मी अनू सूची छे बंधाराना तो एनी अंत्रगत अलग-अलग यादियो आपेली छे केंद्र यादी राज्य यादी सहवर्ती यादी सहवर्ती यादी मां थी तमने प्रष्णा पूछा ये कि भई सहवर्ती यादी शे एमा भले राज्य ने केंद्र शे बनने शे एक काईदा बनावी शके शे परन्तु क्याक ने क्याक एमा पण केंद्र शे ए मजबूत अवस्था धरावे शे सम्झाओ, ठाट्चा करो तो पचि तमारे एंगल थी जोवपड़े सहवर्ती यादी छे एमा जे मुद्दाओ उछे एना उपर केंद्र सरकारे काईदा बनावी शके छे राज्य सरकार पन काईदा बनावी शके छे कुए ने मुद्दाओ पन लखी देवा ना जेमके 1 चे ना पर केंद्र राज्य बने काईदा बनावी शके पन मानीलो के फोरस्ट में रिलेटेड कोई काईदो सहे एमा राज्य सरकार एवस्तु बनावे ली छे केंदर सरकार्य पन ए जोगवई राखेली छे तो ए समय केंदर सरकार्नी जोगवई छे एक ये विगणाशे मजबुद चफ़ए पावर्फुल गणाशे ज्यारे पन विवाद थाई त्यार तो आवा बध़ा प्रष्ण हो छे ए तकमारे ध्यानमा राखवाना तो जो पकेंदरा राजिय वाच्चेना सम्बंध हकासकरी सत्ताने विभाजन उपुछाई TOTR प पन्धानी शुधार वसके जिस रा ने बात कि नुश्य ही कहते दू शुधार This message is TejaILY flavored is correct वीकेंद्री करना फड मढ़िया नथी अथो जोई एवा फड मढ़िया नथी तो एनी पाच्छन ना जे कारणों हो छे ए समझाओ अथो एनी चर्चा करो तो आ बद्धी बाबतो छ आपड़े ध्यानमा राखवी पड़े के बही आपड़े बंधाराण नी द्रस्टी कोण थ पड़े पड़े 3 चिमो बंधाने सुधार लागू कराई दिधो अधी बद्धी जगिया आएछे पंचा आतो नी चुटणी थाई छे नगरपाली का माहाननगरपाली का एमनी चुटणी थाई छे आम छे प्रकारे आपड़े वीकेंद्री कराणू सप्नू जोयू हतु ए स अपन होजीच साकार सहयलू नथी, तेनी पाछाना कारण होशू, तो आवा बदा प्रश्ण होचे यहां पूछाता रहता होई छे घणी वखत छे, पेसा एक्ट पण पूछे लेता होई छे, पंचायत एक्स्टेंट्टू शिड्यूल एरिया, तो ए बदी बाबत आपणे जोवानी रेशे, त्यार पछी बंधाराणिया संस्थाओ अने तेमनी भूमीका, तो जेटली पाण आपणी बंधाराणिया संस्था जेमके खास करीने त्या रे लाइम लेट माहई तो चुटणी पंच, तो चुटणी पंच छे, तो M- домойपूमीका आपणी रहेली छे, अथुआ. बद्धा प्रश्णों छे ये आपने जोवाना रेता होई छे आज रिते बंधानी संस्थाओ छे तो एज रिते गेर बंधानी संस्थाओ पन आवे तो एनी पन आपने चर्चा करवानी रेती होई छे एसी वाई संसद ने राज्य वितास ग्रू संसद नी अंदर शे आखी बाबतो छे जेमगे अध्यक्ष उपाध्यक्ष तफ्यार पची सभापती उपसभापती एसी वाई जे पन Been of विषय अधी कारो छे येもना कार्यो छे येमनी फरजो छे तो, बदधी बाव अबतो छे एं तमाड जोवानी रेत हो Delhiते राज्यय माँ विधान सपा विधान गुलू छे विधान परीशत छे एक पन तमारे जोवाना ल्यानुं रहे छे खासकरी ने हमना बेतन एक्जामनेशन चेमा विधान परिशाद उपर ना प्रस्णो पन पुछी लिधा चे तो ए पन टोपिक आपड़े जोवानो रेतो होई चे तो कूल मडीने तमें जोवाईया के बंधारण चे तो बंधारण नी अंतरगत तमारे प्रिलिम्स चे एमा जे तैयारी करवानी चे एतो छेज पन साथे हिए तमार वेल्यू एडिशन करवानुछे हवे तमारे शू करवान चे तमारा विचारो ना जे दर्वाजा चे तमारे खोलवा पड़े तमारे जोवू पड़ेक बैए आ बाबत हिए लागू कराविये तो एनी पोजीटिव औने नेगेटिव असर शू थशे अ आसी वाई नियाई पालिका नो पन क्वेश्चन दरएक वक्ते छे ये पूछातो जोई छे एटले ए आपना माटे इंपोर्टान छे तमें जोव के हमना इनी घणी बदी एक्जामनेशन छे एमा तमें जोई हो छे के तमने क्याक नियाईक सक्रियता जुडिशल एक्टिव असवा नियाई पालिका छे एमनी जे भूमीका छे एमना कारियो हो छे तो ए बदी बाबतो पन आपने क्याक निके गेक्जामना पुछता हो छे तो ए आपने जोवानू रहे छे हवे खास दियान लग जोई है के मार्खोंने कारियो तो पुई छा आसीवे कटो कटी ने लगती जोगवायो ए पन तमारे खासकरीने करवानी छे आर्टिकल 352 लेने 360 ए जोवाना रहे छे अने खासकरीने आर्टिकल 368 अटले के बंधारणी सुधार आओ एक तो आखी प्र बंधारणीय सुधार थे चे बेजार 211 सुधी मा अत्यार सुधी मा जे बंधारणी 104 जेटला थेला छे तो इमा जे अग्गती ना बंधारणीय सुधार आओ छे ए पन आपने घणी वखत पुछी लेता होई छे तो आपने डिटेल मा करवाना रहे छे आसीवाई PIL छे अने अत्यार सुधी जे सुप्रीम कोटे जे सिमाचीन चुकाद आओ आपेला छे जेमके एक चुकादो शे बदाने ख्याल असे केस श्वाननद भारती केस जे अपड़ा मुर्बुत मारखाने लेइने जे चुकादो आपवामा आवेलो हतो ए तो आ केस ब तमने छे ए मेंस मां पुछी शके शे तो आ बद्धी बाबतो शे मित्रो तमारे सिलेबस मां ध्यान मां राखवानी शे चालो तो आ बात था ही इंडियन पोलिटी नी आपड़ा मित्रो में तमने पहला च कहिऊ के अहिया मात्र आपड़े थोड़ी थोड़ी चर्चाज करि त्यार पच्छी जाहर वहीवट लोग प्रशासन अने साशन पबेड एन गवर्नांथ तो पबेड सब्जेक हो शे के खासकरी ने जे जीपी एसी नी कोई पन तमारे प्रिलिम्स एक्जामनेशन लईलो तो इमारे प्रिलिम्स मां तमने क्या जोवा मड़तो न थी एटला मा आजू-बाजू मानीलो के तमें छे कोई अधीकार्यों यहांनू काम जोई हुए अथ्वा कोई प्रकार्नी सिस्टम अथ्वा इलेक्शन कमिशन का इरते काम करे छे ए तमें थोड़ू छे नोटडाउन करेलो हुए तो ये बद्धी प्रेक्टिकल वस्तु तमारे क्लास 3 नी जे एक्जामनेशन छे जेमा प्रिलिम्स मा जाहर वहीवट आवे छे एनो सिलेबस अने एमनी जे वाच्वानी पद्धती अलग होई छे अने जे क्लास 1 तो थो सुपर क्लास 3 एमा जे मेंस मा जे पबलिक अड्मिनिस्ट्रेशन सबजेक आवे छे एमा भणवान पद्धती अने सिलेबस अलग होई छे आमा गोखवानू नहीं आवे पन जो तमे क्लास 3 नी एक्जामनेशन नी प्रिपरेशन करता होई तो प्रिलिम्स मा तमारे घणी बदी बाबतों छे गोखवी पर शटले बन्ने ना सिलेबस अने वाच्वानी पद्धती अलग छे ए सुपर क्लास 3 एमनी तैयरी करता होई तो मात्र खाली फेक्ट गोखी नाखवाती तमारू काम थशे नहीं तो ए बाबत आपड़ मित्रों खास करी ने ध्यानमा राखे शू तो थोड़ी चर्चा करी लिए सर्वात मां सिलेबस मां आवश्यक बै लोग प्रशाशन जाहर व कोटील के यह रचित जर्थ सास्त्र रचे मा जाहर वहट नावीचार कहही रित अपड़ा आविया छे जर्केली बहु फेमस छे सप्तांग सिध्धानत कोटील या नुझे अर्थ सास्त्र रचे मा कोईपन जर्चाशन पंपक्ल सर्कार आप कहाहर पर शर्यक ने बैट निन सिद्धान, तो आपने भणवानू रेतु होई छे, आ साथेज मोगल वहिवट छे अने ब्रिटिश शाषन, अने एनी अंतरगत जे जाहर वहिवट मा जे उतकरांती आउती गई, तो ए बाबोत आपने सर्वातमा भणवानी रेती होई छे, अटले आ हिस्टोरिकल पाट छे, पेलू सर्वातमात अमार्या खली प्रकृती जोवानी वे जाहर वहिवट नी अंतरगत सूव आवे छे, अने त्यार पछी, कोटिलिया रचित, अर्शास्त्र, मोगल वहिवट, अने जे ब्रिटिश शाषन, जे मा खास करी नभई, आपने शत्तर सो तो ते त्यार थिलेन ओगणिस्सो सुड़ताली सुधी जे काईदाओं मा फेरफार करिया, अने एनना कारणी जे ब्रिटिश शाषन नो जे जाहर वहिवट नो मार्खू छे, एमा जे फेरफार थाया, तो ए बधी बाबतो थोडिक थोडिक आपने जोवानी रहती होई छे, क्लियार? चार, तो पेला टोपिक, त्यार पछे एक टोपिक आवी जे छे, लोक्षाही मा मुल्की सेवानी भूमीका, अजो के अपनी जे डेमोक्रेसी छे, तो डेमोक्रेसी नी अंतरगत, जे साशन व्यवस्था छे, ए चलावी होई, ते मात्राने मात्र चुटाईला लोको द्वारा तो चा चलावी होई छे, तो एना माते तमारे शुकरू पड़े एक मजबूत माढखू जोई है, आने माढखाना जे बधा स्पेर पाट छे, बधा अंग छे, एपन केवा जोई है, मजबूत जोई है, आने ए स्पेर पाट नी भूमीका निभावे छे कोण, आ मुल्की सेवाना ज जधिकारियों छे, कर्मचारियों छे, एब धी भूमीका निभावे छे, तो प्रश्णों एबा बधा आउता होई छे, जहमके ओगणी सो सुर्टालीस, थी आपनने आजादी मली, तो आजादी पछी मुल्की सेवानी भूमीका, पछी ओगणी सो ने एकाणू पछी जे आ कोरोना मा, अथो कोरोना काड पछी मुल्की सेवानी शाषन व्यवस्था मा भूमीका, एनू वणन करो, तो आवा बधा प्रश्णों छे, ए बधे तामारे हिया जोवाना रहे छे, आब दी बाब तो आपड़ाई डीटेल मा जोशू, तो पछी आवे छे, टोपिक, के वाशन सेत्रे सरकार्नी पोलीसी, उद्योग सेत्रे सरकार्नी पोलीसी, पावर सेक्टर छे, तो तिया सरकार्नी पोलीसी, इन्फरास्ट्रक्चर सेक्टर छे, तो तिया सरकार्नी नितियों कई रिते छे, कानकि आपने शुकर विकास करवानों छे, आपने इन्फरास्ट्र नहीं लावे, त्यां सुधी आवधी वस्तु शक्य बन्षे, तो अलग-अलग जे सरकार नीतियों छे ए पेला तो जोवानी छे, एकवार नीति बनावी दिधी, तो नीति नू अमलीकरण करू उपड़ छे, तो अमलीकरण नी अंत्रगत कया कया मुद्धावो छे, ए आवे कानके पोलीसी खाली तम्हें सेंट्रल लेवल थी बन्यावी नाखी, तो एना थी ये सक्सेस जहसे, एक कोई गेरंटी नाथी, कानके एकवार तम्हें पेछी ग्राउंड लेवल उपड़ ए एनन्या अमलीकरण करावो छे, तो तमने एकचुली ख्यालाव छे, वही कई-कई समस्यावो आवे छे, ए बधी बाबतों अहिया जोवानी रहे छे, तो आ टोपिक थेयो, त्यार पछी, आतो सरकार लेवल थी अपड़े भाद करी, हवे साशन विवस्था में मित्रों ध्यान रग जो के साशन विवस्थानी अंतरगत मात्र मात्र सरकार खाली न थ बिन सरकारी संगाठानों, अने बीजा कोई पण सह भागियो, बीजा अलग-अलग सहल फैल गुरूप छे, घणा बदा अलग-अलग गुरूप छे, युनियन छे, तो आ बधानी भूमीका छे, एनी पन आपड़े चर्चा करवानी छे, ए पन बन्ने द्रष्टी कोण थी, पोजिटिव द्रष्टी कोण थी, पन जोवानी छे, ने नेगेटिव द्रष्टी कोण थी, पन आपड़े आबदी भूमीकाओ, जोवानी छे, खास मित्रों ध्यान रगजो, कि जहारे आपड़े मेंस नी तैयारी करता होई, तो एमा आपड़े क्यारे पन, मात्र कोई एक एक विचारधारा शे, एने पकड़ी ने बेश्वानू न थी, आपड़े दरेक विचारधारा हो शे, दरेक बध्धति हो शे, एक बध्धानो अभ्यास करवानो शे, अने अलग-अलग पध्धति हो शे, एमा पण तुलनात्मक अभ्यास शे, एक करवानो रेतो शे, जहां अपने तुल्ना नहीं करी शकते त्यां सुधी तमारों आंसर छे multi-dimensional नहीं थाई शकते बहु आयामी थाई शक्षे नहीं तो मल्टी डेमेंशन आंसर लखवा माटे पन पेला तो तमारे जुदी-जुदी पद्धतियों जोवीच पडशे, जुदी-जुदी विचारधारों भणवीच पडशे अने त्यार पछी एक बीजास आथे तमारे कंपेरिजन करवू पडशे तो ए बाबध्यानमा राखवाने छे आपणा बधी बाबधो नी चर्चा करवाना छे त्यार पछी अलग-अलग जे बोड़ी छे जमके वेधानिक स्टेट्यूटरी बोड़ी रेगुलेटरी बोड़ी एटले के नियमनकारी अने कोसी जुदिशियल जे बोड़ी छे संस्थ करवाना होई छे जमके अर्थ धनी एक संस्थाव वाद करीदो केट सेंट्रल अड्मिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल अचले के अधीकरण अधीकरण मा खास दियान राख जो कि एमनी पासे कोट ना पावर होई छे बद्धे बद्धा समान रुपे कोट ना पावर ना हो पड़ एमनी पासे सिविल पावर रहला होई छे ए दंड ने बद्धू विधान करी शक्ये छे तो आजे केट छे पछे जमके एंजीटी लेएलो नेस्टनल ग्रीन ट्रिब्यूनल तो अलगलग प्रकारना ट्रिब्यूनल लेएलो आना सिवे नी मानी लेओ रेग्यूलेट अथ्वा तम्हे सेबी लेएलो तो आज बद्धी जे बोड़ी शे एमना कारियो शे एमनी आपड़े खासकरीने चर्चा करवानी रहती होई छे त्यार पछी टोपिक आवे छे गुड गवर्नांस एंड इगवर्नांस पेला तो आ समत्ते पला शाष्ण समझू पड़े कला न उपियो करो प्राया, आट रखलें, एकांटिबिलीटी, रिस्पोनेसिबिलीटी एंड ट्रांस परंसी जे साशन व्यवस्था आछे, ये के भी होई जोई, जवाब देए होई जोई है, रिस्पोनेसिबल, एटले के जवाबदारी निभावी जोई अने ट्रांस्प पर मानीलो के तमें गुज्रास सरकार नी वाद करतो गुज्रास सरकार छे एक डगलो अगड़ वधिन कहे छे कि अमें आ त्रण वस्तूतो निभाविय चे साथे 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 अमारी गवर्मेंट के वी छे समयदन शील छे प्रगती शील छे तो तमें आवाव दमुद्धाव पन लखी शको तो आबधी बाबतो तमारे ध्यान मा राखवानी रहे छे तो सुशाशन और इसाशन हवे खास दिया नाखो पारदर्शीता निया आपने वाद करी कि पारदर्शीता लाव माटे कया कही आ पगला भरवा जो है जिमके आर्टी आई नितमें वाद करी दो पछी शाशन मा उत्तर दाईत्वा जवाब देहिता एककाउंटबिलीटी जाडवा माटे शे शू करवू जो है जिमके गुजरा सरकारे बेजार तेर मा एक काईदो लावेलो शे पब्लिक सर्वीस एक्ट तो पब्लिक सर्वीस एक्ट छे ए तमने शू प्रोवाइड करे एककाउंटबिलीटी त्यार पछी समेधन शिल्ता अपड़ी गुजरात सरकार केवी छे समेधन शिल्त जेवी कोई बाबत तो छे एमने ध्यान मा आवे के अहिया प्रश्णों छे उभाद थाई रिया चे तरत एना उपर शू करे ए रिस्पोंस आपनो प्रहत्ना करे पछ शू करे चे पगलातो ले चे तो ए बाबत मारे ध्यान मा राखवाने शे तो अहिया ध्यान राखो के आ बद्धी बाबतों लागू करवा माटे शू करवा माँ छे नागरित अधिकार पत्र अड़ले के सिटी जन चार्टर आर्टी आई पब्लिक सर्विस एक्ट ता बद् अची तमार जोव पड़क बै आर्टी आई छे तो केटला अंज हदे शे ए सफड थेल छे एमा कया कया प्रब्लिक सर्विस एक्ट छे तो एक केटला अंज ए सफड थेल छे एमा कया कया पड़कारो आवे छे सिटी जन चार्टर माँ छे कई-की समस्या वो रहेली छे आ कुल मा खरे-खर रीते छे एक लोको ने असर थाई छे के नथी ठे 개есь के लोको ना जिवने दोरन मा सुधार आवियो छे किन अथी आवियो तो बद्धी बाबतनों छे ए कुना सोशेल औरीट तो च ए систем ४ ना बदा डेमेंसेन पने जोवान काशेए तो आब धा मुद्धाव तमारे पबेड मा भनवाना होई छे, जाहर वईवट मा भनवाना होई छे अने त्यार पछी पेपर टुमा त्रिजो टोपिक छे एचे एथिक्स नो अने फरी थी एथिक्स टोपिक छे एपन आपने प्रिलीम्स मा जान भनता ना थी आपने छे टोपिक छे तो मीत्रोध ध्यान राग जो एथिक्स छे एमें भुक तो आपने कोई था बहुती बह começa ना थी चालै सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब तुम्हां कोई बारी ना तुम्हां। नथी रेवाना, हाँ, ए बबच छे के अहीं आ पन तमारे थोड़ाक rules regulation थोड़ाक follow करवा, पड़े, थोड़ीक ideology छे तमारे follow करवी पड़े तो ध्यान राखो, पेलाम पेलू जे topic छे, एचे निती सास्त्रा अने मानव संवार तो अहीं आ, simple बबाबा, छेक भई, निती सास्त्र अचे, ए मात्र मात्र abstract form मा अस्तितो न थी धरावदू निती सास्त्र अचे लागू कराव माटे पेला व्यक्तियो जोईये, जोईये ने जोईये कताली, तमेक कोई प्राणी उपर निती सास्त्र लगाँशो, नहीं.. तमे कोई दिवाल छे ना पर नितिसास्त्र लगवी शकता ना थिक बै आ दिवाल छे नेतिक छे और आ दिवाल अनेतिक छे एवा क्राइटेरिया आउता न थी, एना माटे मनुष्य नी जरूर पड़े, एटले मनुष्य छे त्या तमें नितिक ताना क्राइटेरिया लागू करावी शको छो, एटले निती सास्त्र ने मानुव समवाज जरूरी रहेलो छे, तो पेलाम पेलू एनू शार निर्धारको अन्ने मानुव विहावारो परनी असरो तथा प्रभव, के भाई, निती सास्त्र छे, एनने निर्धारित कोण करे छे, एवा कया फेक्टर छे, जे निती सास्त्र नो बेज छे, तमें जो, के अलग-अलग समाज छे, तो दरेक जग्ये पोत्पतानी परंपरा प्रमणे खा अलग-अलग-पोताना नियम होई, कर्मकांड होई, तो अब बधी बाब अतो छे, एक क्याकनिक असर कोना उपर करे छे, निती सास्त्र उपर असर करे छे, एवा कोई जग्ये कोई पर्टिक्ल खान पान छे, एक खाव पीओ, यमना माटे नितिक छे, तो बिजी जग्याए एज खान पान छे, एवी जालोको माटे के उँ ठाई जग्ये छे, अनितिक छे, तो आब अब अब तमारे खास मित्रो ध्यान मा राखवाने छे, निती सास्त्र ना निर्धारत ततो क्या-क्या छे, पच्छी एमनी मानो विहवारो पर नी असरो, एमना परीणामो, निती सा आ मुद्धो खास दिन राख जो, पर्सनल अने पबलीक, अथो पर्सनल वर्सेस पबलीक, एमा निती सास्त्र, कारके घणी वखा शू थाई, तम्में बहु अटले बहु प्रेक्टिकल तमने कहू, के घणा व्यक्तियों छे, अधीकारियों बने, अधीकारियों बनिया कि जेना काने हैना पताना पर्सनल रिलेशन साचावा माटे छे आब बत तमारे ठोड़ी कहीं yoo detail में भढ़वानी, पबलिक वर्सेस प्राइवेट, पर्सनल रिलेशन छे, यहार सेवमा निती सास्त्र निस्थाने उत्तर दाईतो, कि निती सास्त्र सत्य निस्थाने उत्तर दाईतो, जायर सेवमा जोवानी, काण कि एक्चुली आपड़े तैयारी तो एना माटेज करिये छे, कि ज्यारे आपड़े अधिकारी बनीने जहिये छे, अथवा गवर्मेंट सर्विस सिसमा जहिये छे, तो त्या आपड़ी रिस्पोंसिबिलिटी छे निभाव माटे आपड़े निती सास्त्र छे एनू केट जोवानी रेशे, अहीं आपड़े थोड़ीक व्याक्याओ पण जोवानी रेतिवी छे अलग-अलग छे, जमकि एक्काउंटेबिलिटी, रिस्पोंसिबिलिटी, ट्रांस्परंसी छे, नोन पार्टिशन शीप छे, सत्या निष्ठा छे, तो आवी घणिबदी डेफिनेश आपड़े अलग-अलग रिते जोवानी होई छे, त्यार पछी खास है यह ध्यान राखूं कि अहीं आपण तमारे RTI, पबलिक सर्विस एक अहीं आपण भणवानों रेशे, पन अहीं तुमारे थोड़ूक निती सास्त्रानी द्रश्टिये भणवानू रेतु होई छे, प अमारे एथिकल बाबतों कई-कई रहेली छे, ए तमारे एहीं जोवानी रहे छे, त्यार पछी ध्यान राखो, टोपिक आवे छे वलन, एटिट्यूड, हावे जेवी एटिट्यूड नी वात आवे ने, अटले घणा लोको छे नाम खब्भा उच्या राखिन चालवा लग एनो एक पाटा खब्भाउचा राखिन फरे, एह होई शके, परन्तु मात्र एटलूज न थी के एटिट्यूड एटले खाली आज, एटिट्यूड वलन छे, ए कोई पण व्यक्ति छे, अथ्वा, कोई पण समाजनी व्यक्ति परनी असरो छे, बद्धी बाबतों तमने त् विचार शनी फेरवामा, कोई पण संस्था छे, एनू आखू कारिय संस्क्रूती छे, वर्क कल्चर छे, ए फेरवामा बद्धी एटिट्यूड नी बाबतों घणी खरी काम लागती, वह छे, पण एना मटे तमार समझू, पड़े एटिट्यूड छे, वलन कई रीते बने अंग कया कया छे, तो पछी तम्में एमां कैक फेरफार करी शको, तो वलन ना मूड़तत्यों तमारे जोवाना छे, एनू कारिय जोवाणू छे, अन्ने पछी आ वलन नी व्यक्तियों ना वीचारो, एमना वर्तनुप के विहवार छे, एमनी उपर नी अस्तरों छे, एनी अथो पर्सनल एटिट्यूड नी वाद थे तो एब धी बाबत तो तुमारे खास करीने ध्यानमा राख मांचे अथा moral attitude बे बाबत अउसे moral attitude and political attitude पच्छी सामाजीक असरो अन्य प्रोस्चाहनी भूमिका समझावट ने प्रोस्चाहनी भूमिका अटलापन थे आवड़ी शू तो सिंपल तमने कहो के गांधी जी छे तो गांधी जी आपनने आंदोलन करता सिखवयो के भई जयारे पन तमारा उपर अन्याई थतो होए तो तम्हें शू करो आंदोलन करो पन एमा आंदोलन एमने कहिईयू अहिंसक आंदोलन सत्याग्र तो आजे पंट तमें जोवा कि भारतमा जयारे जयारे लोको उपर अन्यए थाई तो ए सिधा बन्दुको लिएना रस्ता उपर नथी उत्री जता अहिंसाना मार गया है छे ए अंदोलन करे छे सत्यागर करे छे काण के समझावट नी भूमी का को नियती गांधी जी नी ता समझावट बाबत छे खुबाज असर करे छे कोई राष्ट्र शे एमनू निर्माण करवां मात अंद आश्ट्र ना लको ना जे विचारोचे एमनू निर्माण करवां माँ बद्री भाबत घनी खरी असर करती वेुँछे थे तल्ला वलन खुबाज अग्यत्य नो ठोपि आईक्यू केटलो हाई छे अन एना आधारे छे एमनी कॉलिटी नकी करवा मा आउती परन्तु जेम जेम आपड़े समझता गया के व्यक्ति मां आईक्यू छे एना थी भले एंटेलिजन्ट एक लेवले देखाई छे पर एनी साथे ए बिज्जा व्यक्ति ने कई रिते समझी इन्फ्लोंस करी शके छे ए बाबत मात्रा आईक्यू थी डिसाइड नही थे शके एना माट शू जो शे भावनात्मक बुद्धी मत्ता इमोशनल इंटेलिजन्स बिजी बाबत के जे आपड़े पबलिक एड्मिनिस्ट्रेशन मां काम करवानू छे जायरवईवाट मां तो जहारे पण कोई अधिकारी छे के कोई कर्मचारी तो एमने सामे छेडए कोई मशीन साथे काम नथी लेवानू एमने पण सामे छेडए कोई व्यक्तियों साथे ज काम लेवानू तो ए व्यक्तिनी स्थिती एमना विचारो ने जोईने पछी कई रीते तमें काम लेवडावी शको अथो एमनी परिस्थिती समझीने कई रीते तमें ने मदद करी शको एनना माटे सू जरूर पड़ेशे एमोशनल इंटेलिजन्स भावनत्मक बुद्धी मतानी जरूर पड़ेशे आनी आपने बहुत डीटेल माँ पछी चर्चा करशू तो एनी अंतरगत तमारे इमोशनल इंटेलिजन्स नो ख्याल जवानों छे अने वहीवट तथा साशन मा तेनी उप्योगीता कई रीते रहेली छे ए तमारे जवानू रहे छे त्यार पछी आवेशे human value तो तम्हें जो के मानव मुल्यो मानव मुल्यो छे तो कोई abstract form मा न थी ए मानव अथ्वा कोई संगठन के समाज छे एना अधर शू थाई बदलाई रहे तम्हें अमेरिका मा जाओ तो अमेरिका मा जे व्यक्तियों मानव ओ रहे छे तो एमना मुल् अलग रहे वाना गुजरातमान गुजरातमा तम्हें कोई छे एक कोई पाटिकोलर एक कास्ट लेलो अथा पाटिकोलर कोई religion लेलो तो एमना पन पोताना मुल्यो अलग रहे वाना तो मानव मुल्यो पर आ बद्धा फेक्टर हो छे ए जियोग्राफी ना होई ए हिस्ट्री अन्या बिजा बद्धा फेक्टर छे घणा बद्धा काम करता होई छे तो ध्यान रग जो के नागरी कोई छे एमा मुल्य संबंतित शिक्षित करवा माँ एमनू कुटुम कारके शर्वाद के थी थाई छे कोई पन व्यक्तिनी पोताना कुटुम थी तो कुटुम ना काणे अन्या मुल्य माँ सुफरक पेड़ो अथो असरो कई थे ए बणवानू छे समाजना काणे एनन्या मुल्य घडतर कई रीते थाई छे तो अब बद्धी बाबतो शे तमारे हिया जोवानी रेती होई छे तीम पचे निती शास्त्र संबंधित मुद्धावने पड़कारो आवे सवथी मोड्टो मुद्धाचार करप्शन नो अ त्यारे ब्रश्टाचार एज स्रिष्टाचार यहू थाइ गई हो छे आपने मानता न थिक ब्रस्टाचार काई खोटी वस्तू छे, आपना माटे तो के हूँ छे, ब्रस्टाचार एज सिस्टाचार थे गयो छे, तमे जो के बहु घणी वखत कडवी लागे वी बाबत छे, छता पण, मानिल जो के अतियार घणी वखत के हूँ था, के लोको छे, ये सरकारी कर्मचारी बनवा माटे शा माटे आतूर थता होई घणी वखत, कारण के तियां पईसो मडे, तियां चे करॉप्षन ना चांसिस मडे, एटलो जपगार हमने कोई प्राइवेट कंपनी आपती हशे, तो घणी वार स्विकार नहीं करे, शा माटे, कारण के गवर्म जोब, गवर्मेंट जोब हशे, तो करॉप्षन ना चांसिस मड़ता रहे शे, प्राइवेट जोब माँ कोई चांसिस अतला मडवाना न थी, तो आ बाबत्त में जोग के आ बध्धा जे पड़कारो शे, ए क्याक ने-क्याक सामे आवा ना छे जयर पब्लिक आपने अना मूर छे ने नबड़ातों पाड़ी शके अने एकाई रित्या पाड़ी शके एथिक्स चेम नी मदद थी, तो भ्रस्टाचार छे, पच्छी भ्रस्टाचार ने रोकवा माटे जे काईदाकिया बाबतो शे, जे चे ए बंधारन निंदर सुधारा करवानी बाब केंद्रा लेवाले लोकपाल एमनी भूमी का जोवानी रहे ने राज्जिय लेवाले लोका युक तेमनी भूमी का जोवानी रहे, तो अटला मुद्धा वो छे तमारे निती सास्त्र मा बढ़वाना रेता होई छे, अने खास दिया नग जो के घणी वखत, आज जेतला पन एक्जामनेशन मा पूछे छे, अत्या सुधी आपने क्लास 1-2 लेवाले के सुपर क्लास 3 लेवाले के स्टडी पूछे न थी, छे ता पन आपने आनी थोड़ी प्रेक्टिस करीशू, कानके सिलेबस मा आपेल छे, तो आटली बाब अच्छे आपने पेपर टुमा जोवान सिलेबस जोई लिदो, मैं तमने शर्वातमा वाद करी हैती कि जहारे पन कोई प्रस्टन आपने जोता होई है, तो जेवो प्रस्टन एम्मा पहलू कत्थन पूरू था, पाच्छे अलग-लग टम आपेला होई, जेमके चर्चा करो, जेमके एनलाइस करो, तो अलग-अलग मुद्धा हो छे, एना विश्या अपने थोडिक चर्चा करवानी छे, जेनती तमने ख्याल आवे, कि टम्स चेक्चुली शू केवा, मागे छे, तो इम्पोर्टन टम आपने जोईए, सव प्रथम एक टम आवे छे छे, डिफाइन, डिफाइन एकले व्याख्याईत करो, अ एक कथनना बद्धा शब्दो हो छे, एक तमारे समझावा पड़ शे, एनी योग्या रिते तमारे शू करवी पड़ शे, व्याख्या करवानों परेतना करुवा पड़ शे, अने त्यार पछी, एक कथनन न यंत्रगज जेटला पन भाग बदा थाई शके, अथो एना प्रश्यक भागेवा ओच्छाम ओच्छा बद्धा संभवित कीवड अथवा सब्द सम्मुवशे शामेल करवा पडशे के जेना थी आखु कतन छे एतमने क्लियर कट पिक्चर नी जेम बहुँ सरड ताथी सम्झाई जाए एक फड़िया गहा कहसे जाये बहुशे आना फड़ृ आ में अखे बी बहुशे की कोसिश करिये जेना कारणे आपने एक फिक्चर खड़ू थेजे तो व्याख्या करवानी बाब थे त्यार पछे आउछे डिस्कस अज यानक जो क्या मोट्टा भागना पेपर निंद तमने 30-40 तका आशब्द जो मड़से चर्चा करो कोई कथना आपी दिदू स्टेटमेंट आपी दिदू अना पछे एक बही आना विशे तमे चर्चा करो अटले 70 वजारे वाराम वार पुछा तो आशब्द छे चर्चा करवामा जेटला पण मगजमा मुद्धा हो छेने ए बाबत ने लहीने प्रस्टना ने लहीने ए तमे ल साशन विवस्था नो प्रस्टना पूछे तो एना विशेद लखवानों छे पन एनी इंदर जेटलू पन डिटेल मा तमें लखी शको ए आउशे पन ध्यान राखनू चर्चा की दी छे तो एमा तमारे पोजीटिव औन नेगेटिव बनने आस्पेक्ट बतावाना छे सकार आस्पेक्ट बतावानों छे चर्चा में वदी बाबत आउए मानिल्य आपने त्रण चा लोको छे ए कोई डिस्कस्चन करता हुए तो डिस्कस्चन मा मात्र वाहवाहि नथाति वे कोई मुद्दानी एना नेगेटिव पात नी पन चर्चा थाति वेना नकारत्म कोलन नी प पण हमें लहीत नुकजया नरी यहारा बहती हनी पाना। では जफ़ीन यहां होगहीं आध्यू करकेख्यों. चर्चा करी रहिया छो आपन करी शकाई तो आनाकाने शू छे के एवो माहल बन्षे के तमें खली आंसर न थी लखी रहिया तमें परिक्षक साथे वादचित करी रहिया छो एने ज चर्चा के वामा आवे छे तो ए प्रकार आपड़ा आंसर हो जोई आ अे शू करवानुँछे नवा नवा प्रश्न उभा करवाना थे एनो जवब तम्हारे जापनों chcia प्रश्न उभा करणी प्रकार मुकीनत द्यवानँ प्रश्न उभा करनी तमारह आंसर पुन एन्ण आपवानो तो ध्यान राखो, आ बद्धा शब्दों छे एनू मुख्य छे एक रक्सु आवे, डिटेल एक्स्प्लेन, के बाई तमने जे पन कत्थन आपियो छे ने तम्हें शुकरो डिटेल माँ एक्स्प्लेनेशन आवो विगत्वार एनी सम्झुती आपो, आने आपन बहु शामनिय रिते पुछाजा प्रश्णों हो छे, के बाई मुल्यांकन करो, असेस करो, अथ्वा परिक्षन करो, एक्स्प्लेन करो, तो अहीं तमार शुकरवानू छे, पेलाम पेलू जे कई खबर होई, ते विगत्वार लखवानू छे, पच्छी, सरवात मां इंट्रोरक्षनों पा आविज जोई ए, पच्छी, त्रॉंथी, 4 लिटीओ, विरोधमा आविज जोई ए, एक्सामीन करवानू के दोटले तमार बद्धा एंगल थी शुकरवानू छे, तपास वानू छे, आ एंगल बरोबर छे, आ सर खूशे, आ सर खूशे, बद्धा एंगल थी तमारे वस्तित छे में, आएंगल ती सारों लागें crystal, बद्धी बबय आप दो ओहिंहें तमारे जवतानी रहे पने विक गतवार तमारे लखवानू रहे चे त्य यार पछी यहनी असरो लख्वानी अगुषए यहनी मरियाधा ओ लख्वानी छे और escort कि ज़ित्वन च्वा, त्य Looking- portfolars लख्वानूुआ ट्यारे त्बारो अंसर शुु थाछे संपोन थाशे तो अशब्ध आवे त्यारे आरिट dp i5 लख्वा चाल, next आवेश, opinion, comment, view कोई तमने एक बज्यार माँ छे, उर्ती बाबत मडी जये पशे तमने केख भै तमारो opinion आपो, तमारो view आपो सिंपल का एक भै दिल्ली छे, तो दिल्ली ने पून पने, राज्यनो दरजो आपो जोई है, comment, opinion, view आउँ खाली statement आपी ने, पछी करी दिये, तो पछी तमारो शुकावनाँचे, तमारा जे विचारो शे, ए लखवानाँचे, एमा एवँ जरूरी नथी, के तमे शे, ए शुकारो, मात्रा, मात्रा, कोई बेठे-बेठा, कोई ना view उपाडी ने लखी ना, कोई जरू नथी, तमे तमारा नवा व्यू लखी शको शो, पण ध्यान राखवानुशे, के जे पन व्यू आपो शो, ए थोड़ाक स्विकारिय थाई, एवा होवा, जोईए, तमे खाली एव ना कही शको, के बाई, चालो, डिल्ली ने पाकिस्तान में बेडवी दो, के मारो व्यू तो एव प्रकाना व्यू के कमेंटरी तमें करी शको, नहीं स्विकारिय होवा, जोईए, तो पेलो ध्यान राखवानुशे, ज्यारे पन अभी प्राइवी शे पुछे, तो पेलाम पेलो तमारो अभी प्राइचे के वह हो जोई, आशावाद थी भरेलो हो जोईए, पोजीटिव आ पन अचकेवा, आशावादी, भावी लक्ष, प्रगतिशिल अभीगम साथे, तमारो जे पन एप्रोच छे एन्मने लईने, ए तमारो शू करवानुशे, ए प्रगतिशिल एप्रोच साथे ज बतावानुशे, तमारे आंसर में नेगेटिविटी छे, ये ना हुई जोई, क के टमारे दर्शावाना रह चे, एटले तमारो रच्चनातमत अभीप्राई हो जोई, बीजू, कि तमें जे पन अभीप्राई आपो, ए पोतानो व्यक्तिगत अभीप्राई, साव ho जोई, पन, तमारे अभीप्राई के वो हो जोई, मोट्टा प्रमणमा सिविकारी, आ आपने कमेंट करवानु कहिए। तो तम्हें क्यों, मने तो जे इच्छा मनमा आउशे, यह जुँँ लखीस ने, मारी कमेंट पूछी है। तो भले तम्हारे व्यू, कमेंट बदू पूछी हुछे, पने एक्जामनेशन छे, एध्यान मा राखवानु छे, तम्हें कोई पोलिटिकल पार्टी ना लीडर न थी, के तम्हें खाली सामेवाडा छे, एने शू करो, एने पाड़ी देवा माटे तम्हें कमेंट करो, टिप मोट्टा भाग ना लोको स्विकारिया करी शके, ए प्रकार ना हुआ, जोईए, नेक्स्ट, त्यार पाशी छे, एन्नुमेरेट, आ शब्द बो उछावता हुछे, गणत्री करो, तो यहनों और सो छे, के अहीं फक्त जे विश्य ही छे, एनना जे अलग-अलग करवा, सुच्ची बद करवा, तमने मानी लिए, पूछी लिए, जी एसल्वी नी विशेषता हो, अथो जी एसल्वी एन पी एसल्वी नी विशेषता हो, लखो, बहुत सरवर प्रश्ण कहियो, अव्यावा पूछता ना थी, पन आवा प्रकाना थोड़ाक फेक्च्चुल टाइप ना होए, तो तमार शू करवानू, पेली विशेषता, बिजी विशेषता, त्रीजी, चोथी, पांच मी, छठी, अर लाकू तमार लिस्ट छे, एक करी देवानू छे, सिंपल, के तमने खाली विटामीन छे, जे जी पीएसी क्लास 1, 2 मा पूछिली दू, के बाई, विटामीन छे, अलगलग विटामीन, अने असर हो छे, बताव, सू थाई छेन, पाची लख्यू एनुमरे, तो तमारे, A, B, C, D, E, F, K, की जे, तो ये बधा विटामीन छे, इनी, बद्धी बावदतो, सु करी देवानी, ए लिस्टेड करी देवाना छे चाल नेक्स्ट एना पछी एनलाइस के विश्लेशन करो विश्लेशन अरकलेशू बाल की खाल वाडवईने तो एने याम प्रदी कोर्थियाम फेंदी नाखुएं के अंदर सू छे कई-के वस्तु छेमा क्या-क्या-डीन छे अन्य कई बावतो समावेश थाई छे तो सिम्पल एनालीसिस मा तमारे त्यान डाग जो के विश्लेशन जयारे करो छो त्यारे तेनु मुल्यांकन आक करणी अन्य परिक्षा ज्या आगड़ जोए ए प्रकानुज करवानु छे आपने बद्दा अलग-अलग एंगल थियाने एक्जामीन करव तमारो जो परसनल अपिण्यान छे अभीप्राई छे ए पन तमारे आए एन्य लेस गथे एमाप वा नो रहे छे बिजु तम्हे जे पन अभीप्राई आपोछो एनो अर्थ शूथ हाई चे के तम्हें विगत्वार खुला अपयो तार के क्रिते के बैई मिया आ प्रदे पा तम्हार ज्यानने से अर्थभटं करी रहा उर्थ तमने पासे वॅबफ़ने लएने जट्छी करी आनलेज्च है तो ए इनालेज्च वा संदैड करी एनालेज़यो से ज्याने से ते में लागादा होगared चाल, नेक्स्ट छे, इल्यूसिडेट, एलाबोरेट, एक्स्पांड, एक्जेम्प्लिफाई, अटलेके स्पोस्ट, विस्त्रूत, अन्ये उदाहरण आपभू, तो ध्यान राखो अमा, के कथन आपेलू छान पछे शब्दो आपेला छे, तो यहान ध्यान राख जो, के आम जो, जे तो बद्धा सर्खा सब्दो देखाई तमने, छे, ता पण यहान थोड़ाग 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 छे, पेलाम पेलू, एल्यूसिडेट छे, एनो मीनिंग शू थाई, के तम्ये स्पष्ट करो, तमने जे कथन आपेलू छे, तो यहनी स्पष्ट त एलाबोराट ने एक्सपांड एनो शू के छे, के आज एर शब्दो आवे, तो एनो मीनिंग जे छे, के तमने जे एक स्टेटमेंट आपेलू जू छे, एने तमारे विगतवार छे, ए समझावनू छे, एनो अर्थ छे, ए तमार विस्तार पूर्वक छे, एनो खुलासो पूर्वानू छे, के जेना थी बहुँ क्लिर कट एक कथन तमने समझाई जे, त्यार पछी, उदारण आपू एक्जेंपलिफा एनो और सू थाई, के तमे ज्यारे तमे कथन विस्ते समझावी रहिया, छो, तो तमारे एनू स्पेसिफिक उदारण आपूनू जेना काने सम बहुँ सिंपल वात काओ, मानिलो के कोई व्यक्ती छे, एमने, निलगाई जोई नथी, तो तमे शू करो, के मानिलो, शेहरी विस्तर में निलगाई जोवाना मड़े, तो तमे एम कहो का कोई जगे मानिलो के सिंपल छे, एक वू प्राणी बतावी दो, के बहुँ जो प्राणी बतावी निलगाई आ प्राकार नी, तो तमे उदारन आपी दीदू, आटला पेलाने इमेजिनेशन थाई जेह, के बहुँ निलगाई छे, एक प्राकार नी पछी मानिलो क्यारे जंगल मा जाई, अन्ने तिया निलगाई जोवाटले तरह तरह तेने यादावी ज तो तमार शूकरों छे एक पर्टिकुलर परफेक्ट उदारन आपवानु छे, के जेना काणी कत्थन छे, बहुँ सारी रिते है, समझाई जे, चाला, नेक्स्ट, त्यार पछे हो छे, डिस्क्राइब, वनन करो, तो आतो बहुँ सिंपल छे, वनन करवा मा छे, के बै, अही जे, पर जानों छे, ये तमार शूकरों छे, ये वनन करवानू, छे, तो बहुँ सरोर छे, आमा कोई तमार एनलाइज के काई नहीं, जेतली माहीती छे, लखी ना कोई ये, क्लियर, खाली, वनन, छे, चाला, मानीलो, के तमने खाली कहे, के बै, गांधार औने मथूरा शेल तो तमार शूकरों छे, जे टली पन बाबुत तमने याद होई, ये बदी तमार लखवानी रहे छे, तो सिंपल, एना मुर्भूत्री ते एना जे भागो छे, ते सूश, एना जे घटको छे, लाक्षनिकता होचे, आनने विशेस्ता होचे, एना विशे अपड़े लखवा रहे छे, नेक्स्ट, नेरेट, तो आपन सिंपल शब्द छे, वर्ण वो, तो नेरेट, एना मिनिंग शूथाई, तमारी पासे समय सारणी होवी जोईए, अवे आज यानरेक जो समय सारणी, क्रोनोलोजीकल तमार समझावानू छे, तमने कोई इवेंट कही होई, तो इवे प्रथम विश्वयूद, एनी घटनाव विश्वयूद, तो प्रथम विश्वयूद थयू, एनी पेला कई-कई घटनाव थयू, एनी पेला कई-कई-कई संधियो थयू, जेना काने प्रथम विश्वयूद थयू, पच्छे नू तातकाली कारण बतावनू रहे, अने एना प्रत्थम विश्वयुद में एक पछी एक जे देशों शामेल थता गया ये तमारे डीटेल मां बतावू पड़े तो सिंपल अहिए शर्वात्थी अंतसुधी नी शुकरवानी छे कथा करवानी छे संत्यानाराविन कथा करो तो सर्वात मत crypto ये प्रषाद आपी देवानो ना होए प्रषाद छेल जापवान ौ पुरी थाय पछी सर्वात महाँ प्रषाद आपी दो पछी सर्वात मतलोको शुधtechn करो तो पेलो धे गजो चोत्धियाई पच्छी तमारे शुकरवानु छे प्रशाद आपवानुँ छे ए रित्य हे तुमारे वणां करवानु छे तो अहुन सिंची महत्फव पून रहत बश्बध चलार पचिछ diff. ह управद मशंपोली ऊब्लेॉशन करतो पणबी एक्सामीन तो जुन मुझंग भी prosper क्रिटीकली एनेलाइज के आवा बदा शब्दो छे एना काने शुथ है के तम्हें कोई पन मुद्धो छे एनने केटली तिक्ष्णता थी छे तम्हें एना बदा इंगल तपासी नी भूलो काढ़ी शको छो एनू विवेचन तम्हें करी शको छो करके अधिकारी बनिया पची तम्हारे एज करवानू छे तम्हारे कोई तम्हें योजना छे अमली करण मा आपी शे तो योजना छे एमा कई-कई भूल रहेली शे योजना लागू करावती वक्ते कई-कई समस्याव आओ शे एनने कई-कई पड़कारों आपने सामनों करवा पड़कारों नों सामनों करवा मेट आपनी पसे कई-कई उपए हो छे आ बदी बाबतों हो छे एक क्रिटीकली एनलाइस्थी थशे तो यहना आमडे तिक्ष्ण बुद्धी तमारे जरू पर छे एटला माटे यूपीएसे ने जिपीएसे छे एमा कोई-पन पेपर लेह ल के तमारे जेपन बाबत पूछेली हो एना गुण दोश बन्ने लखवा पडशे अन्ने त्यार पशी तमारे नियाई-पूण रिते पक्षपात विनानू अथ्वा वेल्यू बेस थे तमारे फाइनल इसू करवा पडशे चुकादो आपवो पडशे तमार के हुँ पडशे तो इन्ने निश्कर्स अटले के कंक्लूजन मडवू जोई ये जैरे तम्हें क्रिटीकली एनलाइस के नी बाद करता होई त्यारे अब बद खुब जरूरी छे तम्हें अध्वच्चे समस्या मुकी ने अंसर पूरो करी शको नहीं तमारे फाइनली कंक्लूजन आपुज पढ़ शे के तो जाना आंसर पूरो थशे क्लियर चालो नेक्स्ट आव छे परपज गौल अबजेक्टिव एंड टार्गेट लेकि हेतू लक्षे न उद्देश ये तो सिंपल बाब अच्छे ये के जे कथन के काया आपल उशे तो एना माटे कया हेतू कया लक्षे के उद कर लडा उपर तमारे लखवानू बैट 2 रहत मैं अगहाने माटेश शे क्यार वंपर क्या माथ बश्चो शब्दनी, तो यहां बहुँ रेर केस मां पूछी शके, next, त्यार पची छे, implications, consequences, and outcomes, or result, तो कोई पन घटना अथ्व मानिलियो कि आपड़े कोई नवी संस्था बनावेली छे, कोई निती बनावेली छे, कोई काईदो बनावेलो छे, तो इकाईदो ने वाक्या प्रश्ण मां जे पन घटना अचे एना परीना में, संभवित, द्रश्ची अथ्वा जे प्रभाव छे, ए लखवाना अथ्वा, भविश्य मां सु थाई शके, मानिलियो कि अत्या नत्यार एना तातकाली कोई परीना मों ना मड़े, पन भविश्य मां कया कया परीना मों significance and importance, महत्व समझावानू छे, तो कोई पन फरीथी, नीती होई, संस्था होई, के कोई पन घटना होई, तो एनू महत्व सु छे, ए तमारे हिया बतानू रहे छे, तो जो ते अस्तित्वा मां छे, तो शू थाई छे, ए घटना बने छे, तो शू थाई छे, अथो घटना के ए संस्था नथी, तो शू थाई छे, मानिलो के योजना आयोग, ए हतु, तो एनी असर, हवे योजना आयोग नथी, तो शू असर थाई, अथवा, योजना आयोग ने रिप्लेस करी निती आयोग अपड़े लाविया, तो एनू महत्व सु छे, तो आब दी बाबतो तमारे बतावानी रहे छे, त्यार पेचिनों शब्द छे, कॉंट्रा सथवा, डिस्टिंग्यूस, अटले के वीरोधाबास के तफावत, तफावत अपनू पूछे, तो ध्यान राखो, अहिया तमारे शू लखवानू छे, तफावत लखवाना अचे, समानता नहीं, जो अंदर क सर्खामनी पूछे, जो सर्खामनी अन्ने वीरोधाबास बनने पूछे, तो समानता अन्ने तफावत बनने लखवाना छे, तमने अंदर समानता न तफावत बनने लखवाना छे, तमने अंदर समानता न तफावत बननने कही आओ, तो तमने बनने वस्तू लखवाना छे, नेक्स्ट आवे छे आउटलाइन हवे आउटलाइन छे रूप रेखा एमा ध्यान रागजो के आपड़े मानीलो के आरी ते एक आउटलाइन बंधी तो एनो मीनिंग शो थियो के आनी एंत्रग जेटली पन बाबतो छे ए बद्धानो तमारे शू करो पड़ से? उल्लेक करवा पड़, तो ध्यान रागजो क्या हईंक कोई आवी labor2 विगतों बदले तमारे संपुन जे घटला छे अथा संपुन बाबतो हो छे एनो उल्लेक करवान हो आं जड़ले के मानी विगत ना बदले जे वेश्विक सरच अथ्वा जे आंतर सम्मंध हो छे एना पर भार मुके ने जे मुख्य मुद्दा हो छे ए विगत्वार तमारे चर्चा करवानी छे आउटले नाखी बांधवानी छे रूप परेखा एनी तयार करवानी छे तो परिस्थितिती ना जेपन महत्पुवा पून तत्यों छे ए शा अभूं के सिम्पल एक्जांपल एरीत एकल दोगा वाला चे गुजराती राए उल्पधामा एहवाल लेखान ने उध्वावे तो तम्हें आउख वकवे मरी नडसरो वर नी यात्रा तो नडशरो नी यात्रा तमें कहता है तो तमें एक होक भै त्या हूँ गयो तो मने आवावा प्रकार ना छे पक्षियो मडिया आवा प्रकार नू अहला दक्क वातावरण छे त्या मने मडियू तो आववा तमें जे वर्नन करो शेना काने शुथाषए कि कोई व्यक्ति ने आज यहरे कहता आशो तो एनी सामें आखू नर्शरो वर्ष हो खाश्यू उभू थाई जशे अटले तम्हें कोई घटना नी आरिते वणन करो के जेना काणे ए घटना सचित्र छे ए त्यां रजू थाई जे एने जिकेवए इलस्ट्राट तो तमार आंसर ए प्रकानो लखवानो छे कि घटना तमारी सामेज थाई छे के परिक्षक वाद तो एनी सामे आखू द्रश्च्य असू थी ये खड़ू थाई जाई तो त्यानर जो कहिए ए प्रकाना उधरन आपवाना छे कि जेना काणे आखे आखू जे विशय छे ए तमने विगतवार छे ए समझाई जे अने विगतवार तमे नी शू करी शको व्याख्यान वधू आपी दो तो इलस्ट्राट मारी ते तमार करवानू रहे छे बिजू लेखन मा स्पष्टता राखवानी शे जटिल परिभाषा अने घटना नी सिक्वंस चे ए तमे शू करी शको शरण ताथी रजू करी शको कारके तमे शरण सब्दों उप्योग करियो शे तोज व्यावस्तेतेते चित्राव चे उभू थशे चालो अने तमे उधारण अने आकड़ावन उप्योग करी शको समझूती आपता होई तो थोड़ूक एक तत्थियात्मक जेकली आंसर राक्षो आमा तो एक ठोस चित्र बन्टहें नककरपूरावाथी चित्र बन्टहें नेक्स्ट आञे चिछ जस्टीफाइ तो पुच्छ आज बावां दुच्छ मे तमे जे ब्रद वाक्यां कहि Dallas Ray आ भेल रिते बरोबर चे टो कैई रिते बरोबर चे तो एना काड़ानों आप़ो अपर तरको आप़ो अथ्वा निश्कर्ष जे पन आपेलु छे एने तेको आपवा मेटे विश्यना पूर्ता आधारो और उधारान आपवा तम्हें जे पन स्टेटमेंट छे में जे पन तम्हें साइड लिधी होई तो एने तर्क बदरीते रजू करवा माटे तमारे आकडा आपवा उधारन आपवा जेना काणा छे थोड़ुक मजबूत तमारो तर्क बेसी शोके तियां तो सिंपल तमारी सज्ज दलील रजू करवा माटे तमारी निशकर्ष ने जनावता पहला तमारा पोता ना विरुद थई शके वा बद्धा मन्तवियों ने विचार करवानों सिंपल छे रिजर्वेशन नो मुद्धो आवे रिजर्वेशन होँ जोई है के न होँ जोई मानिलो के तम्में एक तर्फवा जाओ जोगवा रिजर्वेशन होँ जोई है नहीं तो तरह तहीं थी प्रश्णों आवशे के वंचीत वर्गो नुशु जे लोको अत्यार सुधी शे एम मुख्य धाराम आवी शक्या ना थी तो एमनुशु करवानुशे एमने तो एटला आधारोज न थी मढ़िया के जे मुख्य धारा सुधी पोची शके तो आ बद्धा मगजमा विचारो राखी ने पच्छी तमारे कोई शुकर अनुशे कोई एक जगे आईशे तमारे निश्कर्श लेवानु रेशे एन पच्छी तमारे के वंचीत वर्गो न आगड वधारोए तो एना माटे आवावावा विजा पगला पन लई शकाई तो तमारे पोताना जे दल्लीलो शे तमारे सारीत तरक बद्ध रजू करवी पडशे तो एना जस्टिफिकेशन के होई नेक्स्ट आवेशे गिवेन अकाउंट ओ नो हिसाब अथ्वा वित्राण आपो सिंपल शे हिसाब आपवानो शे तो अहीं शू करशू के जे पन पुछेलो विश्वाई छे एनी विगत वार विगतो आपशू के एनी जेटले पन विगतो मारी पास आसे हो आपपी दैस मारो जेटलो इसाब शे एब दोंशू करी दैस आपी दैस तो एकाउंट फोर छे एमा तमने मात्र सू छे एज नहीं परन्तू ते चोकस विशे थो मुद्धो सा माटे बनियो तेना विशे पन पूछे छे ए ध्यान मा राखवानू छे खाली सू छे एने पन शा माटे शा माटे संस्था बनावा मावी शा माटे आ घटना घटी तो ए बद्धी बाबतो तमारे इहां कभानी रेशे त्यार पच्छी छे समराइज सारांश तो ध्यान रखो सिंपल तमने शुख दूख सार आपी दो जे पन घटना चे तो अकत्थन चे नू तमारे शुख करवानू छे सारांश आपवानों छे तो उम्मेद्वारोय विग्यत थो उधाराणों छे बद्धाने बाद करता चे मुख्य मुद्धा हो छे नू संक्षित विवरान आपी देवानू छे तमने कोई बहु मोटी घटना पुछली छे न तमार खले नो शारांश के बानों छे आखी पुस्तक आपी दीदी छे अन्ने पच्छी के गव्या पुस्तक छे एनने मत्रे एक पेज माँ तमे रजू करो तो पच्छी तमार शूकर पड़े शारा जापू पड़े शंक्षित माईनू विवरान आपू पड़े नेक्स्ट छे ट्रेस तो ट्रेस माँ सिंपल दियानक जो कोई पने इवेंट अथवा प्रक्रियानो जे विविद तब्बक्का वार जे क्रम छे ए तमार शूकर वां छे यहां बतावानों छे जहमके तम चर्ण पड़े विविद याना चेग्स्राइट शेब सेवाना जाख एकवाना भववद तमार मित्रो ध्यानों राख्वाने है क्रम बद्ध रजुवात करवाने है विविद ये ने तबक्का या चे ए तमारे बतावाना रहे शे तो आटला टम्स हता कूल आपड़े 35 जे अटले ए पुण छे तम्हे थोड़ाक identify करी शको शो, clear? तो हवे, Tom ने बदू पूरू थाई गिएुँछे हवे, आपने answer writing करती वक्ते कया-कया मुद्धाओ ध्यानमा लेवा जोईए एना विश्य चर्चा करशू पच्छी तो जेम-जेम answer लख्वानू चालू करशू, practice करशू पच्छी आपने वधर रख्या लाऊशे, तम्हें नुखाली तम्हें मुद्धाज करी शक्रीश के तम्हें, मानिलो, पहली बार जे answer लख्वानू चालू करता होई यह लखो छो, तो जो बंधारान रिलेटेड कोई प्रस्ण लखता होई तो यहनी शर्वात बंधारान अनुचेद ना होई तो यहना रिलेटेड कोई fact छे अथो संबंधित कोई प्रस्ण नीजे पायागत माहीती शे इना ठी करवी आना काणे शू थाशे, कि जेवू तमे बंधाराण नो अनुछे देशे ए आपशो, आ हवामा वात नथी करी रही हो, आ वेक्ती शे एमने बंधाराण विशे ख्याल छे, अन्ने बिजू एक दियानाग जो कि रिस्फेक्टर पने टलू छे, जो तमने आर्टिकल ख्याल ना ह तो नहीं लखवान, नहीं तो शू थाई कि मुद्धो कोई अलग से, मानी लिएक तमें फंडामेंटल राइट नो कोई प्रश्ण असे, तमें कोई DPSP लखीन आविया थो DPSP न कोई बाबत आशे, अन्ने फंडामेंटल राइट नो कोई आर्टिकल लखीन आविया, तो त तियां थी नेगेटिव इंप्रेशन थाई जेशे, तो तमें पर्टिकलर जो फेक्ट, आर्टिकल के वाबत ख्यालोए, तो तियां थे निशर्वात करवी, तियार पछी जेपन प्रश्ण अचे, मानी लो के आरीते, त्रों लाइन मा प्रश्ण आपेला छे, तो एना प्रण बद लखवानू रेशे, पच्छी जो, कि सर्वात नो जे तबको होई, अथो सर्वात नो जे कथन होई, तो एने प्रथम पेरेग्राप मा सम्झाओ, आपने त्राण लाइन नो प्रश्ण के आपिऊ छे, तो एमा प्रथम के बीजी लाइन छे, एमा जे मुद्धा सर्ज आगण वधी रेऊ छे, आ जे विशय छे नहीं, बाहर कोई आंसर लखता न थी, त्यार पशी, जे पन प्रश्ण आपेल छे, एना बन्ने पक्षों ने बाबतों नी रजवात करवी, बन्ने बाबतों मींस के पोजिटिव नेगेटिव जेटला पन एपरोच इस छे, तो ये बद्धा पक्षों छे, एनी रजवात करवी, बिजू, आपणों जेपन पक्षों, यले तमारों जेपन पक्ष के बाबतों तो येना माटे योग्य आकडाव, योग्य माहिती, के तर्क छे, एनी रजवात करवी, कानके तमारे जेपन पक्ष तमे लिदों छे, तम आपको आम आवेला होई तो इरजू करवा सुप्रीम कोट अगाव मा छे अलग-अलग चुकादा मा छे ए बाबत्व घटना छे एनू वणन करलू तो एह जरूरू थी बतावा त्यार पछी अलग-अलग रिपोर्ट छे तो एनी आधरे माहिती जोडी शकाई जेमके तमें फाइन्स कमिशन छे एनी कोई बाबतो छे ए जोइन्टे यहां करी शको नितियाग अलग-अलग एपोते रिपोर्ट बार पाड़े छे अथ्वा इन्टरनेशनल लेवल उपर मानी लोग ट्रांसपरंसी इन्टरनेशनल छे अथ्वा गणाबद संगठनो छे तो एक कोई पण जे सुच्चकांको छे रिपोर्ट के काई पन बार पाड़े छे तो हब सरकारी आयोक फोग आमने भृलानीं कृषे अथ्वा राज्ययपाल र्हे आमने पुझचई कमीशन छे एम आ भृला मनी के लिए चिए संथानम दी रहा कंचाहिती राजके दली कोई बाबत लोग षे नांमट आ भला मनी के लिए घृते हा में बढ़े अथ्वा अर्सी काई ना चले आतो आवसे ARC 1, ARC 2 तो एड्मिस्रेटरिव रेफोर्म कमीशन चे तो एना आरिपोट प्रमाण आवियावी भला मनो करे जी छे तो आवाम उद्धावत अमे लखी शको एना काणे सुष्रकेत तमारो आंसर चे बहु व्योवस्थित थशे अन्या बहु शूद्रड़ थशे चाल योग्य उद्धारणो आपव जे पण घटना अथवा जे पण प्रश्मा चे एनी साथे बंध बेशता होई ए प्रकाणा उद्धारणो आपव जयारे पण आंसर लगता होई त्यार आटली बाबतों मित्रों तमारे ध्यान मा राखवानी छे आंसर राइटिंग करता होई हवे जो मैं तमना पहलाज कहिऊ के अहीं हवे जे आंसर छे ये तमारे 200 सब्दमा लखवानों छे एटले तमे खाली 2 तन मुद्दा थी आंसर पूरो करी शको नहीं तो घणिवार शुथ है कि आपड़े 2 तन मुद्दा लखवानी 345 सब्दा अनसर लखवानी तो फटावर लखवानी पड़ा लखवानी 200 सब्दा 200 सब्दा मा तो तमे ये तो ना करो 3 मुद्दा छे 10 वार लखवानी 30 मुद्दा थी अनसर मार्स मड़ता मोटा भगना लखवा अथवा एक्जाम्टा में आवू पण थाए 1 मुद्दा जियाद आवे 2 3 मुद्दा जियाद आवे 2 3 मुद्दा में बश्वा सब्द लखवानी आपड़े क्रियेटीवीटी नी बाद छे पण जियेम बने मल्टी डैमेंशनल जेटलो आंसर थशे ए प्रकारे मार्क मडशे तो जो हैं आपणे अत्यार्यावे में जेतमने कहिऊ तुकवे आपणे प्रेक्टिस क्वेश्चन लेशू तो एक क्वेश्चन आपणे ही यहां लेए अने पछी आनो डीटेल मां आंसर जोई है थोड़ा बले अमां बस्सो शब्द करता में वधर है राखिया छे के तम्में अमां थी घटाडी घटाडी नथवा तम्मार याद मां भले अमां थी अर्दो आंसर एरे शेतो पन तम्में बस्सो शब्द मां लखी ने आवी शको एटला माट तो क्वेश्चन तम्में जोईलो वट इस सेपरेश्ण ओफ पावर इन दे कंस्टिटूशन एक प्रश्ण थी क्यों पहलू के बंधारमा उल्लेखित सत्तानू विभाजन सुभू छे पछी डिस्कस चर्चाकरवाई डिस्कस रिफ्लेक्टेड के भारतिय राज्यय व्यवस्थान प्रकाश्मा नियंत्रन संतुलन आपने आना विश्यवाद करशू चेकन बेलेंस नों ख्याल छे निशू करो चर्चा करो अटले अहीं आप जे अपनो प्रस्टन छे एमा बे पारट छे पेलो पारट छे ए सत्तानू विभाजन सेप्रेश्ण ओपावर शूँ छे ए तमारे जोवानू छे अन्ना बीजो पाड छे ए चेकेंड बेलेंस तो एना विश्चे तमारे शूँ करवानू छे ध्यान राखवानू छे तो जो आपड़ा शर्वात करिये पेलादो तो सर्वातमा शूँ आवे इंट्रोडक्शन तो मैं एक फेक्चुल डिटेल रखिया हैं के बाई फ्रेंच करांती दर्म्याल मॉंटेस क्यू छे एम ना द्वारा आजे सत्तानू विभाजन सेप्रेश्ण पावर छे एन्ना कॉंसेप्ट आपवामा आवियो आपड़े सत्ताना विभाजन अनुसार राज्ययनात्राण मुख्या अंगो कया मुख्यात्राण अंगो legislative and administrative अधाराकिय वहिवटी अन्ने न्याईः पासे अलक अलक कारीयो अन्ने सत्ता रेशे सत्तानु विभाजन एनों मिनिंगा थेयो पेल आपड़े एक उधारणा प्यू पच्छी आपड़े छे ए सत्तानु विभाजन सुछे ए कहिऊ अन्ने त्यार पच्छी शुल लखो नक बे एनों मतलब ए थाई के कोई एक व्यक्ती त्रणे अंगो नी सत्ता धरावी शके नहीं आने के वासे सेप्रेशन ओफ पावर राज्यनु कोई एक अंग बिजा कोई अंग छे नी कारिय वाहीमा दखल करशे नहीं तथा बिजा अंगना कारियो पोता ना द्वारा करशे नहीं थो करवामा नहीं आवे तो तम्या स्टाटिंग आटलू करी शको आमाथी आटला मुद्दा चे चार मुद्दा यहमा थी तम्या बिए लखी शको इंट्रोडक्शन लखी शको तो पन तमारू काम थाई जाशे तो आपने आट्रोड़क्ट्रारी पाट थाई है हवे आपने आगडवद्धी है हवे मुख्य जे आपड़ी बोड़ी शे मावी है तो यहमा आपने शू करवानू के भै अहीं जे आपने पेई जोए आरी तो पहला तो आपने आपने इंट्रोड़क्शन आटलू अखी नाखियो हवे तमारे आपने यह करवानू भै भारतिय परिस्थिती अन एन इंटर हवे तमारे आरी ते मुद्धा लखवाना चालू करवाना तो जो भारतिय बंदरान इमा सत्ताना विभाजन नों सिद्धान छे ए कोई अलग रिते दर्शावमा आवेल नथी अले तमने क्या आर्टिकल स्पेशल नहीं देखाई के चालो एमा क्लियर कट लख्यों शेक भै सेप्रेशन पावर चे आरी ते इंप्लिमेंट थसे हू कि तमने जोवा मडशे नहीं पर एक अंग बिज्जाना कारियों मा दखल नहीं करे ते धारणा खली राखवामा आवे आर्टिकल पच्चास तो आर्टिकल पच्चास सू कहे शे तो राज्य द्वारा वहिवट बाबतो माथी नियाहिक बाबतों ने अलग करवानी जैंके तियारे कलेक्टर छे तो एमनी पास है डिस्ट्रिक मजिस्ट्रेट एमना पन पावर रहला शे अटले ज आपने कहिए डिस्ट्रिक मजिस्ट्रेट एन कलेक्टोरेट तो वहिवटी माथी शुकरवानी चे नियाहिक बाबतों अलग करवानी चे वह आपड़ा DPSP माँ कहल चे तो पेली बाबत आ थे तियार पची आर्टिकल 122 ने बस्तो बार एमा शुकायो चे बैस संसदनी प्रक्रिया अने जे विधायोको द्वारा संसद मा करवामा आवेला जे कारियो चे एनने कोट मा पड़ कारवामा नहीं आवे जे पन भाष्ण असवा जे पन कारियो चे संसदनी अंदर करेला चे एनने अलईने कोट मा पड़ कारवामा आउशे नहीं तो ही आपन शुकरिए सप्रेशन पीशके तो अहीं शू करियू छे बन्नेना कारियो अलग लग राखिया छे तो अहीं या नियालेई ने विद्धाइकमा दखल गीरी थिया वस्तू रोके छे कई आर्टिकल 122 बिजु धियान राग जो के आंसर लगता होई त्यारे आरी ते अंडरलाइन नीचे करती रही के जेना लिदे ए वस्तू हाईलाइट थती रहे ए बबत ध्यानमा राखवानी छे ए जृते 121 बसो गिया के भाई सुप्रीम कोट अने हाई कोट ना जज एना नियाईक कारियो छे एना पर नीचर्चा संसद मा करवामा आउशे नहीं ओके आए एक ध्यान राख जो नो रही पुत्याना पद्ना कर्तवियोन लहीने कोई पन कोट मा जवाबदार ना थी ौके क्यारे राष्ट्पतिके राज्यपलने संसर्च नहीं पाठेक बही तेमा पर्टुकुलर बील मा अथवा पर्टुकुलर छे जे निती छे मात्यमा शाइन केम करी एगुक्यारे परश्ण कि लाइने कोट एने सम्मन्स के काय वस्तु बोलाऊ शे नहीं ए धियन मा राखवानुँछ कि अपने कोई सुप्रीम कोट ना केस यह अपने लेले जहमकिया आर कोहिलो वर्सेस स्टेट ओप तमिलनाडु तथा इंदीरा गांधी वर्सेस राज जुनाराण केस एमा सुजोव मेडु के भारत मा सत्तानुव विभाजन के वुछे मरिया दी छे पेला आपड़े आर्टीकल ने बदी बाबतो लेली थी अवे सुप्रीम कोट एना चुकादाने लेली थू बिजू के तमे जे यह एक्जाम नींदर घणी वक्त शूँ था तुई के गुजराती शब्दों तरत मगेजमानावेन इंगलीश मा लखी नाखो तो थोड़ा कं सुधी छे ए चाल से पन बनी शके तो गुजराती मा लखवा नीज प्रेक्टिस करवी गुजराती मा जेटला शब्दों ने बदी वस्तु मड़े तो गुजराती मा लखो बहु रेर केस में बुला कि इंगलीश मा फरज्यत लखू ज पडशे तो पैसे तमे तिया आवी त सुप्रीम कोट नावा कोई चुका दा के वी बावत होई तो आटली बावत में इंगलीश मा लखो तो कोई वान्दों ने आव पर तमें गुजराती मा लखी शको जो कोई प्रोब्लेम ना होतो होई तो नी वाद छे चाल नेक्स्ट तो जे कोहलो केस छे अने एना पछी ब संसद सभ्या चे एज सुचे मंत्री CHE कारिय पालीका मा चे ,एज व्यक्तिके मां चे ,विधाई कामा च अल मंत्री CHE पतें संसद सभ्यत हो चे अटले नी पास बननने काम चे बनने पावर च개 तो अहिया मात्र कारियों नूँ अवरलेपिंग ने पण तो व्यक्तियों नूँ अवरलेपिंग पण जोवा मड़ छे एटले के सत्ता नूँ पोण पण विभाजन जोवा मड़तु नथी तो एत अमार ध्यान मा राखवानू छे संसद्ध द्वारा बंधारण मा जे सुधार करवानी शक्ती छे एना पर सुपरीम कोट शुकरी शक्ये छे जुडिशल रिविव लावी शक्ये छे अटले विधाईका ना कारियों छे एपन संपोण पणे अलग न थी एनने जे डिसीजन लिदू तेना पर सुपरीम कोट रिविव लावी शक्ये छे कि आप बंधारान अनुसार छे कि न थी पछी विधाईका निवाद करते तो विधाईका छे राष्टपती नो माहा भियोक करी शक्ये छे जर्जने अटावानी प्रक्लिया करी शक्ये छे अथ्वा कोई विधाईका नुसार अउमान कर्युए तो एनने दंड कर्वानी जोगवाई पण एमनी पासे रहेली छे तो आमनी पास आवान नियाईक पावर पण रहेला छे तो ए बबत मार मित्रो ध्यानमा राखवाण छेकले टोटली समपोण पणे जोवा जे तो सत्तानु विभाजन तमने हिया एरीते जोवा मड़तु नथी पची जर्जनी नियुक्ती मा कारिया पाली का कई दी ते जर्जनी नियुक्ती कोण करे राष्टपती तो आ बधी बाबतो तमारे ध्यानमा राखवानी हाती तो पण जे पेललो पाट अतों पेललो पाट कैयो सत्तानु विभाजन सुछे एहिं या पुरो थे यो अपने घणाबधर शब्दो मावधी बाबदुकर यह माथी तमने खाली पच्चास्त कापन याद रेशे तो पन तमार आंसर व्यवस्तित धाई जशे हावे जे वीजों मुद्धों छे चेक अन बेलेंस नों अभीगम तो ए जोई यह के आहिया त्राने त्राना अंग छे त्राने त्राना अंग अपने ए रित्ते सत्ता वापली छे के कोई अंग छे ए बहुँ उधर पावरुफुल न थी जे अथ्वा ए पोते अन्याई बनी न जाई ए टला में आपने चेक ऑन बेलेंस राकेल तो तमें जो, क्या प्राणाली द्वारा विविद अंगो एक बिजाओं पर शुकर छे, अंकुष राखवा प्रहेतना करें छे जहम के सरकार ना विविद अंगो छे, एने आंत्रिक रिते नियंत्रण मा राखवा, एने शुकर है चेक वीजा अंगो द्वारा मेडवूधार शक्ति ने पोता चांत है मानिलस कर विद्वारा सांत है को आपधान संसर्णिया ध्यांत पअंगत्वान वाहिं मुर्बूत मार्खू बेजिक स्ट्रक्चर छे नुँ पालन करवानू छे तो यहां इस्टू कुडशे इनी सत्ताने बेलेंस कर शेकले यह चेकेन बेलेंस करवानी बाबत तमारे ध्यानमा राखवानी छे तो ध्यान राख जो वहीवटी अने काईदा किया कारियों पर नियाईक पुर्ण्णा लोकनी शक्ती रहली छे कि जो कारिय पालीका के विधाईका छे ए बंधारं अनुशार कारिय न करे तेना पर पगला कोन लही करे शके आनुशे अनुचे तेर नो उप्यों करीने चे मानी लोके कारिय पालीका की विधाईका चे ए शुकर चे मुर्गूत अधिकारोनों भं करे तो एमना जे काईदा वथवेमनी जोगवायो चे ए हटावनी शक्तिकोनी पासे छे नियाई पालीका पासे रहली चे तो आरीती एक बिजाने शुकर चे चेकें बेलेंस करे चे युएर बंधाणी वहीवाटी कारीयो चे एना पन रद करिशचक चे नियाई पालीका जक्या चे ए जडित है नियाई प्राणाली के विछे सवतंत्र चे तेम चे तापन नियाई दिशो नियम्रूका दवरा करवा मार चे राष्टपती द्वारा तो अहीं या नियाई पाली का छे एने चेक एन बेलेंस कोन करे छे विधाई काने कारिया पाली का छे ए तो ध्यान राखो आ चेक एन बेलेंस नों मुख्य हेतु सुझ छे कि कोई त्रोण अंग खुब वधार शक्ती साडी बनी जाए त्रोण माथी कोई पाणे कांग छे वधार शक्ती साडी इनव बनी जे एक बिजा सुकर छे चेक एन बेलेंस करे छे तो आ बब तमारे ध्यानमा राखवानी दी तो अहिया बिजु स्टेटमेंट छे ने पनावर जस्टिफाय व्यवस्तित कर दीदू हवे फाइनल इशुव आपवानू छे कंक्लूजन आपवानू छे तो कंक्लूजन मा लखी देवानू के बाई सत्ताना विभाजन्नो सिद्धान जे सेप्रेस्टन पावर नो प्रिं पुग्य सरकार छे ए त्रोणे यंगो ना व्यवस्तित समन वेइथी जिसारी रिते चाली शके छे तो आरीते फाइनल इशुव करवानू छे कंक्लूजन आपवानू छे के तो आटली बावत मित्रों तमारे खास करीने ध्यान मा राखवान यती तो आपड़े इंट्रोड आपड़े बावतों नी हिया डीटेल मा चर्चा करीली थी तो एक क्वेस्चन छे ए तमने हवे हुँँ आप पूछू, तियार आनों आंसर नहीं करे पड़े तमारे आवा प्रकार ना आंसर हो छे ए लखवाना रेश है तो आवा प्रकार ना क्वेस्चन पर तमारे बदू लखवानू रेश है जेमके भारतिय बंधारन ना ते मुडबूत लक्षणों नी ओडखान करो के जेना आधार पर भारतिय बंधारन मा एकात मक्ता ने संघात मक्ता बनने ना लक्षणों सामेल छे। तमें जो कि भाषा केवी अगरी आपी छे। तमना खाली आमना सम्झेविशन ना तरत ख्याला विजुशे के आम आंसर सू लखवानों छे। पर भाषा आरी ते आपशे के तमें थोड़ी गड़ मथल मा आवशो। एतला माटे जावी भाषानों प्रियोक करवा मा आवशे। तमारू जे एनालीसिस पावर छे। एक केटलो छे ए जाणवा माटे। तो अहिया एवु केहवा मा आवशे। तमने सू पूछिऊ छे। के आपणू जे भारत नू बंधारान छे। एमा तमे एवा लक्षणों बतावो के जेनी अंदर संगिय लक्षणों छे औने एकात्मक लक्षणों छे। आपणू आम नेचर जोवा जे तो केव। छे संगिय छे। फेडरल सिस्टम छे। छे। छता पण एनी इंदर एवा लक्षणों रहेला छे। जेना काणने भारत नू बंधान केव। बना छे। यूनिटरी बना छे। सिंपल काव। जेम के है। सिंगल सिटीजन्शीप। तो सिंगल सिटीजन्शीप। भारत नू बंधान बले फेडरल सक्टर नुरियो। पण एकल नाग रिखता तो कोनी छे। यूनिटरी सिस्टम नी। कंटों कटी नी जुगूए लागू कराओ, ते शू था। तो फेडरल सिस्टम माती तरत केवाँ जईए एकात्मक बनी जईए। अचलेए फेडरल सिस्टम होवाँ छे। आपण तो भारत नू बंधान केव। बनी जईए। बंधान भारत नीं साश्चन बेवस्था केव तो मित्रों, आ पेला शेशन माँ छे आपणे आजे थोड़ोक इंट्रोड़क्टरी पाट जोयो, कहीरी ते आंसर लखवाना छे एनी बाद करी, जे बदा अलग-लग टॉंस छे एनी आपणे वाद करी सिलबस नियाखी, तो आशा राखुशू के तमे आब धी बाबतों छे, अन भविश्य माद तमे जयारपण मेंस लखशो, तो तमने आ लेक्चर छे खुबज मदेद रूप थाशे, विजू आवा घणाबदा शेशन छे आपणे आगळ जोवाना छे, आपणे आखो सिलबस छे, ए बहुँ सार रिते कम्पलीट करवाना छे, तो आसाथे आजुन लेक्चर आपणे यहां पोणा करिये रजापशो, जय हिंद, जय भारत!